अभी कुछ समय पहले इंडिया ने जो मदर टेरिसा की चैरिटी को फॉरेंट फंडिंग आते थी भारत ने उसको अभी हाली में रोक दिया है कट कर दिया कि फॉरेंट से फंडिंग रसीव आप नहीं करेंगे ऐसे कुछ समय पहले बहुत सारे मदरसा और तमाम जगहों को फॉरेंट से फंडिंग याने की अरफ वर्ल से फंडिंग आते थी उन पे ब्रोक लाने कुछ की गई ऐसे एक और इंस्ट्यूशन था कैंब्रिज एनलेटिका उसको भी मोदी जीना भी बाहर निकाला ऐसे कुछ समय पहले नोट बंदी की जिसका असर हमें तब दिखा जब 373 हटा राम मंदिर का जज्जमेंट आया काशिव विश्वनात बन गया इस अब तमाम बहुत बड़ दिखें ना कि एक फॉर्टी सेवन बंब ऐसा कुछ नहीं देखा है यह फंडिंग्स रोकने का ही नतीजा है आपको तब समझ में नहीं आया साहथ आप समझ में आ जागा अगर आप लिंक करेंगे तो अभी हाली में कुछ और बड़ी बहुत बड़े नंबर्स में JNU और ऐसे कई institutions की भी foreign funding के license को रोक दिया कि आप foreign funding नहीं ले सकते हैं आपको ये license नहीं दिया जा रहा है आप हलका सा भी लिंक करेंगे तो जितने भी school colleges खुलते हैं वो खुद को non-profit दिखाने कोशिश करते हैं लेकिन आपको पता है कि सबसे अदामीर यही लोग है इधर से नहीं तो उधर से funding साती है इनका black का पैसा white का हो जाता है और इस सारे मौश कारते हैं और अपने motivations हैं जो भी intentions है उसको साधने कोशिश करते हैं उनके पीज़े जो भी नेता politician businessman जिसकी भी backing होती है वो अपना मकसद साथ लेता है तो यहां जब funding आती है चाए अरव वर्ड से आए चेक क्रिश्चेन वर्ड से यहां conversions होते हैं यहां political party अपना word bank जमा करती है यहां बे मतलब के communal harmony खराब होती है यह राइट्स होते हैं यहां की बहुस अंग के community को गाली दी जाती है उसी foreign funding के दम पे तो अब जब उस पर रोक लगती है तो कुछ लोग के दिल वितल ह हो जाते हैं कि यह क्यों हो रहा है communal harmony खराब हो रही है बिल्कुल डिस्टर्ब करके रख दिया मोदी ने बिल्कुल नियॉयक का वही कहना कि जब minority communities पर attack हो रहा था उसी के बीच यह भी हो गया मतलब भारत में minority community बिल्कुल स्रक्षित नहीं है और हर minority community पर attack होता ही रहता है और यह उसका एक हिस्सा है अब इल्लों का यह कहना है कि हम लोग 71 सालों से सेवा कर रहे हैं और सेवा के आड में जोली बाट बाट के खाना बाट बाट के conversion कराते हैं सेंट मेरी सेंट थामस एसे क्रिशन मिस्टनरी स्कूल खोलते हैं और सीधा सीधा मूँ खोल के बच्चो गया था कि अगर आप हमाजी उसको मान लो तो हम यह फीस माफ कर देंगे यह एडमिशन कर लेंगे या फिर बच्चे को निकालेंगे नहीं वापस रख लेंगे इसका ही अगर सबूत दिखाऊं तो अभी हाली में 28 दिसंबर को 53 पीपल from 13 families in villages in पाराभणी and जलान डिस्रिक और अंगाबाद महराश्च्रा रिटर्न तो सनातन धर्मा from Christianity लोकल मिश्नरी राइट्स तो सी यह मैं लेजिंग कॉंस्पिरेसी अगेंस क्रिशिन अब जब लोगों की घर वापस ही हो रही है तो लोकल लोगों को मिश्नरी इसको दिक्कत हो रही है भाई की कॉंस्पिरेसी हो रही कृष्टन हो रहा है लोगों को रियलाइज़ेशन हो रहा है लोग वापसा रहे है लोगः जाहिल नहीं रहे लोहों के पास शायद अब पहले से जो पहले गरीबी थी उसका फाइदा उठा लिया गया अब शायद उनके हाथ में कुछ पैसा आ रहा होगा अब शायद देश की एक नौमी इंप्रूव हो रही होगी अब शायद देश उतना गरीब नहीं है जब आप मदर टेल सा की टाइम पे था और जब फाउंडेशन फाइदा उठाती थी जब उनके पास फंडिंग सी कोई कमी नहीं थी अब जब कमी हो गई है या हो रही है होने वाली है तो अब उनको समझ में आना की अटैक है कॉंस्पिरेसी है कभी सेंटर हमारी फंडिंग रोग देता है कभी लोग वापस चले जाते हैं अपने पुराने रिलिजिन में धर में तो इस जैसी सेवाएं हैं आपकी तो हमें ऐसी सेवाएं आपसे नहीं चाहिए क्रिपया हर वो कम्यूनिटी जो सोचती है कि हम ऐसी सेवाएं दे रहे हैं फंडिंग्स लेके दर दर कुछ भी करके लोग कनवर्ट कर रहे हैं और उसको भी वो फ्रीडम ऑफ रिलिजिन समझते हैं तो उस अगले का भी वो फ्रीडम बनता है कि वो जब चाहता वापस चला जाए वो एकसेप करे ना करे आज कर लेकर लो आपस चला आए उसकी मर्ज कड़ा था कि इधर-उदर से रोहिंग्यां को बसाया जा रहा है गुट-गुट में, गुरूप-गुरूप में, कॉलोनी में, हर जग बसाया जा रहा है क्यों चुनाओ आने वाले थे बहुत सारे ऐसे रैकेट बर्स्ट हुए थे जो फेक डॉक्यमेंट कर रहे थे क्यों क क्योंकि उनको अथेंटिक करना था, लिगलाइज करना था, अभी हाली में, यूप पुलिट बस्ट फेक अधार और लेबर कार्ड रैकेट, सिफ खालेज जावेद अरेस्टेड, विथ आई-र, आई-स, फिंगरप्रिंट डिवाइज और फेक स्टैंप, एक्सिक ट्रक, क्योंकि यहां पर सीधा दो टुक्की लड़ाई है, भाजपा को अगर कहा जाता है कि हिन्वों की पार्टी है, हिन्वों का ही वोट बैंक लेके चल लएए, तो जो नौन भाजपा वाले हैं, वो सुद्ध सुद्ध मुस्लिम अपीजमेंट करते हैं, इस बात के लिए ओव होता है, और एक experience होता है, कि मैंने क्या देखा है, ये करने से क्या असर पड़ेगा, तो अगर अगले ने कुल हाड़ी सही जगा मारी है, तो रियक्शन कहीं ना कहीं होगा, उसका रिजल्ट आपको दिखेगा, अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, नए हो तो सबसाइब कि बना मत जाएगा, किसी भी तरह का support करना, description में सब कुछ दिया है, यहां आप साइट में देख सकते हैं, समर्तन जरू करेगा, फिर मिलते हैं, अगले ने जैहन, बंदे मातरा